मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, इसके द्वारा ये कंफर्म किया गया है कि भारत के जो आठ नेवी वेटरन्स थे उनकी सज़ा जो पहले डेथ पेनल्टी थी उसको कम करके अब अलग-अलग समय के लिए प्रिजन के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया है। अब उनके पास यहाँ पर साठ दिन है कि वो जो उनको जेल टर्म्स मिली हैं उनको यहाँ पर वो कॉन्टेस्ट कर पाएँ। तो बेसिकली पहले कंफर्मेशन नहीं थी हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की, अब फाइनल कंफर्मेशन उनके द्वारा ये चीज़ आ चुकी है कि डेथ पेनल्टी को हटा दिया गया है। उसी तरह से अगर आप देखना चाहो यहाँ पर जो आईएस है उसने यहाँ पे क्लेम किया है बॉम्ब अटैक्स को। कल हमने इसके बारे में डिस्कशन भी किया था इन बॉम्ब अटैक्स के बारे में। तो ईरान की पूरी कोशिश है कहीं ना कहीं इसका वो बदला ले। इसके अलावा प्रधानमंत्री जी की कुछ फोटोज़ बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं विद रिगार्ड्स टू लक्षद्वीप। कल के लेक्चर के अंदर हमने लक्षद्वीप के बारे में थोड़ा जाना भी था, थोड़ा उसकी मैपिंग को हम और अच्छे से एक बार कवर कर लेते हैं क्योंकि इस तरह के जो मुद्दे न्यूज़ में रहते हैं वो हमारे एग्जाम के लिए इनडायरेक्टली रेलेवेंट हो जाते हैं। पहली बात तो आप ये समझिए कि जब हम बात करते हैं लक्षद्वीप की, तो लक्षद्वीप आप जानते हो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इंडिया के, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर जब हम बात करते हैं केरला के कोची से तो वहाँ से काफ़ी पास में ही है, जैसा मैंने आपको कल बताया भी था। साथ ही साथ लक्षद्वीप की जो कैपिटल है वो हमें कावरती देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ और आइलैंड्स हैं लक्षद्वीप के अंदर, जैसे आपका मिनिकॉय आइलैंड हो गया, आपका यहाँ पर अगत्ती आइलैंड हो गया, ठीक है, तो ये कुछ यहाँ पे अमीनी आइलैंड हो गया, ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं। अपने आप में बहुत छोटे छोटे आइलैंड, टोटल थर्टी सिक्स के करीब हमें आइलैंड्स देखने को मिलते हैं, पर बहुत ही कम इनमें से ऐसे हैं जहाँ पर कुछ पॉपुलेशन रहती भी है। अब इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि यहाँ से ना नाइन डिग्री चैनल पास होता हुआ देखने को मिलेगा। जैसे देखो, जब मैंने ना आपको अंडमान निकोबार की मैपिंग कराई थी तो मैंने आपको बताया था कि जो टेन डिग्री चैनल है ना वो अंडमान को निकोबार से सेपरेट करता है। उसी तरह से जब मैं बात करता हूँ नाइन डिग्री चैनल की, तो आपको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जब हम बात करते हैं नाइन डिग्री चैनल की तो ये मिनिकॉय को सेपरेट करता है किससे, बाकी का जो मेन आर्किपेलागो है आपका लक्षद्वीप का। तो नाइन डिग्री चैनल को आप बिल्कुल याद रखेंगे। उसके साथ ही आप यहाँ पे नीचे देख रहे होंगे, यहाँ पर ये देखो, ये है आपका एट डिग्री चैनल। तो एट डिग्री चैनल पता क्या करता है, एट डिग्री चैनल आपके मिनिकॉय को सेपरेट करता है किससे, मालदीव से। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, एट डिग्री सेपरेट कर रहा है मिनिकॉय को मालदीव से, नाइन डिग्री चैनल आपका सेपरेट कर रहा है किसको, जो मेन आपका लक्षद्वीप है उसको यहाँ पे मिनिकॉय आइलैंड से सेपरेट कर रहा है। बाकी कल हमने डिस्कस किया ही था किस तरह से जो फिशिंग है यहाँ के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन है, यहाँ किस तरह की पॉपुलेशन है वो भी मैंने आपको बताया था। कोरल डिपॉजिट्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और केरला के काफ़ी ये नज़दीक आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। तो दोस्तों डेट है आज की 5 जनवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा मैपिंग के साथ ही लिंक्ड है, that is Gulf of Aden. देखो यहाँ पे समझो कि इंडियन नेवी के द्वारा ना अपनी शिप्स और एयरक्राफ्ट को यहाँ पे डिप्लॉय किया जा रहा है ताकि हम अपने सिक्योरिटी ऑपरेशन यहाँ पे इंक्रीज कर पाएँ। दरअसल में ना यहाँ पे देखो, ये देखो, ये आपका यमन के अंदर एक पोर्ट है जिसका नाम है एडन, ए डी ई एन, ठीक है। इसी पोर्ट के नाम के ऊपर यहाँ का नाम पड़ गया क्या, गल्फ ऑफ एडन, ठीक है। अब नोटिस करो ये गल्फ ऑफ एडन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। रीजन बीइंग कि गल्फ ऑफ एडन आगे जाके ये देखो बाब अल मंदेब स्ट्रेट एंड बाद में रेड सी। तो इस तरह से अरेबियन सी से अगर आपको जाना हो ना यहाँ पे रेड सी की तरफ या फिर आगे जाके जो मेडिटेरियन सी की तरफ रास्ता पहुँचता है वहाँ तक अगर आपने पहुँचना हो तो वहाँ पर गल्फ ऑफ एडन के थ्रू आप यहाँ पे पहुँच पाओगे। <clears throat> इसके अलावा आपको एक दो चीज़ें और पता होनी चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपको यहाँ पे ना सुकोट्रा आइलैंड्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ये तो आपका गल्फ ऑफ एडन ही था। यहाँ पर बीच में आपको ना ग्वार्दफुल चैनल आपको देखने को मिल जाएगा। ये चैनल हमारी मैपिंग के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, या अदरवाइज भी हमें इस चैनल के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। तो अगर आप नोटिस करोगे ना गल्फ ऑफ एडन की, तो आपको नदर्न साइड के ऊपर यमन देखने को मिल जाएगा, नीचे साइड की आप तरफ आपको यहाँ पर आप जिबूती को देख सकते हो, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको सोमालिया देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ रीजन्स आपको यहाँ पे पता होने चाहिए थे। जो सोकोट्रा है ना वो भी यहाँ पर आपको यमन का ही देखने को मिलता है, और यही था वो चैनल जिसकी मैं बात ऊपर कर रहा था। तो ये कुछ लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। इसके साथ में ही ये जो पूरा एरिया है ना, पिछले कुछ टाइम के अंदर बहुत ही इश्यूज यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, चाहे पायरेसी की बात करो, चाहे टेररिज्म की बात करो, रिफ्यूजी स्मगलिंग की बात करो, तो उस वजह से गल्फ ऑफ एडन अपने आप में बहुत बार न्यूज़ में आया है, तो हमें ये बात भी पता होनी चाहिए। ये सारी जो डिस्कशन है ये मैंने आपको बता भी दी है। कुछ मेजर हार्बर्स आपको देखने को मिलते हैं, ये उनके कुछ नाम हैं जो इस एरियाज के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ ना देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना जो आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका है उसके साथ भी बहुत कंफ्यूजन रहता है। वैसे तो मैंने आपको पहले भी उसकी मैपिंग करवाई है, पर फिर से आपको समझा देता हूँ। देखो ये जो पर्टिकुलर रीजन है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये बहुत ही लूजली डिफाइंड है। कहने का मतलब इसकी कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। जनरली हम पता क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं कि चार कंट्रीज हैं, सोमालिया, इथियोपिया, जिबूती और अर्तरिया। ये चार कंट्रीज जनरली हम कंप्राइज करते हैं कि ये चार कंट्रीज आती हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर। पर कई बार ना हम यहाँ पर कीनिया, युगांडा, सूडान और यहीं पर आपका साउथ सूडान भी है, इनको भी कई बार इंक्लूड कर लेते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका की डेफिनेशन के अंदर। टेक्निकली चार कंट्रीज ही हैं इसके अंदर जो मैंने आपको बताया ना, सोमालिया, अर्तरिया, इथियोपिया और जिबूती। पर कई बार इसको डिफाइन करते टाइम हम बाकी कंट्रीज को भी साथ में ले लेते हैं। इनफैक्ट ना एक और भी टर्म है, that is greater horn Africa या फिर greater horn region, sorry greater horn region के अंदर ना आपके जो बाकी तीन देश हैं जैसे बुरुंडी, रवांडा और तंजानिया, ये रहे आपके बुरुंडी, रवांडा और तंजानिया, ये कंट्रीज को भी यहाँ पे इंक्लूड कर लिया जाता है जब हम बात करते हैं ग्रेटर हॉर्न रीजन की। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे आपको हॉर्न ऑफ अफ्रीका के रिगार्डिंग। ऊपर की साइड जो गल्फ ऑफ एडन आता है, ठीक है, यहाँ पर, and at the same time आपको बाबल मंदिर स्ट्रेट और आगे के रीजन्स आपको डेफिनेटली पता होने चाहिए अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर आप देख भी सकते हो, ये गल्फ ऑफ एडन, ये आपका बाबल मंदब स्ट्रेट, ये आपका रेड सी और ये आपका सोमालिया, अर्तरिया, इथोपिया और जिबूती वाला जो रीजन है, इसके बारे में आपको यहाँ पे आइडिया लग गया होगा।
आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन या फिर पहले एक क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारा कि टर्की कहाँ पे लोकेटेड है। इनफैक्ट ना ये आपका होमवर्क भी रहेगा। बहुत बार मैं टर्की की लोकेशन भी आपके साथ डिस्कस करी हुई है, तो इसको कोशिश कीजिएगा नीचे कमेंट्स में मुझे बताने की कि आपके हिसाब से टर्की कहाँ पर लोकेटेड है। ठीक है, तो आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए। दोस्तों हमारी टीम की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव स्टार्ट होने जा रहा है 8 जनवरी से। अगर आपकी देखो तैयारी थोड़ी सी प्रीलिम्स की अभी उतनी अप टू द मार्क नहीं है ना, <clears throat> तो वहाँ पर हमारा जो कोर्स है वो आपको बहुत हेल्प कर सकता है। किस तरह से दोस्तों, यहाँ पर 3 घंटे की डेली आपकी जीएस की क्लासेस होंगी, जिसकी मदद से आपका प्रीलिम्स का जितना भी सिलेबस है वो सारा का सारा कंप्लीट करवाया जाएगा। एट द सेम टाइम यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स के कंटेंट और मटेरियल आपको मिल जाएगा। ठीक है, आपकी क्लासेस भी होंगी यहाँ पे, साथ ही साथ सी सेट क्लासेस का आपको ऑनलाइन एक्सेस मिल जाएगा, तो सी सेट का जितना भी डर था वो सारा खत्म हो जाएगा। साथ में ही आपको 16 सेक्शनल और 16 जीएस फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे, जिसकी मदद से आप कहीं ना कहीं अच्छे से प्रैक्टिस भी कर पाओगे। तो इस कोर्स के अंदर आपकी एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी, रिवीजन तो हो ही रही है, क्लासेस की मदद से आप पूरा सिलेबस भी कवर कर लोगे। ध्यान रखिएगा कि आप इसको ऑनलाइन तो एक्सेस कर ही सकते हैं, but at the same time हमारा जो पटेल नगर का ऑफलाइन सेंटर है ना, वहाँ पर भी आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है 8 जनवरी से, तो आप डेफिनेटली इस कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इसका लिंक दे दिया है, वहाँ जाइए, इस, इस कोर्स के अंदर एनरोल कीजिए एंड I am sure आपको ये कोर्स बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। आगे बढ़ते हैं, एफिकेसी ऑफ नैनो यूरिया के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। देखो सरकार के द्वारा ना काफ़ी बार नैनो यूरिया को प्रमोट किया गया है कि नैनो यूरिया एक बहुत ही अच्छा ऑल्टरनेटिव हो सकता है। हम लोग भी यही सोचते थे, पर दिक्कत पता क्या आ गई, मैं आपको समझाऊंगा नैनो यूरिया, पर एक्चुअली आप समझो, जब आप पहले समझ ही लो नैनो यूरिया है क्या। जब हम बात करते हैं नैनो यूरिया की, आप यूरिया के बारे में तो हम श्योर जानते होंगे। यूरिया की मदद से क्या होता है ना, आपके जो यूरिया क्या है, एक तरह का फर्टिलाइजर है, जिसकी मदद से आप अपने सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है उसको इंक्रीज करने की कोशिश करते हो। और आप जानते हो यूरिया के अंदर ना नाइट्रोजन अच्छा खासी मात्रा में होता है, जिस वजह से क्या होता है, आपके जो प्लांट्स हैं उनकी जो ग्रोथ है, ठीक है ना, जो भी आप ग्रो कर रहे हो उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। तो अपने आप में बहुत ही अच्छा नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है। पर आपने नोटिस किया होगा पिछले कुछ समय के अंदर हमारे जो किसान हैं उनके द्वारा यूरिया का बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा था, एक्सेसिव यूज हो रहा था, जिस वजह से कुछ हमें नुकसान देखने को मिल रहे थे। उसी वजह से ना हम उसको ठीक करने के लिए लिक्विड नैनो यूरिया लेकर आए। बेसिकली ये यूरिया ही होता है in the form of a nano particle, ठीक है। यहाँ पर नाइट्रोजन होता है in the form of granules, जो कि काफ़ी फाइनर होते हैं एक शीट ऑफ पेपर। बेसिकली वो नैनो स्केल के ऊपर यहाँ पे हम इसको लेकर गए हैं। तो उसका यहाँ पे बनाया गया था किसके द्वारा, इफ्को के द्वारा, Indian farmer and fertiliser cooperative के द्वारा जून 2021 के अंदर। ऐसा क्लेम किया गया था कि 500 एम एल की जो स्प्रे बॉटल है ना, वो 45 किलो का जो बैग होता है यूरिया का, ठीक है, जो नॉर्मल बैग होता है, उसके कंपैरिजन में उतना ही, अ, इसका सेम उसको सब्स्टिट्यूट कर देगा, ठीक है ना। और ये इसको यूज़ कब करना होता है, जब कहीं ना कहीं आपके पत्ते अराइव कर गए होंगे, होते हैं आपके क्रॉप्स के ऊपर, तो this is called a foliar spray. ऐसा यहाँ पे इसका बोला गया था कि ये इसकी इतना अच्छा होने वाला है। पर देखो लाइफ में क्या होता है, हम बोलते कुछ है और रिजल्ट कुछ और आता है, है ना? होता है ना ये चीज़ें कि हम हमारे क्लेम कुछ बहुत बड़े होते हैं और बात छोटी निकल के आती है, बेसिकली ऊंची दुकान और फीका पकवान। तो यहाँ पर भी नैनो यूरिया के साथ वही इशू देखने को मिला है। पी ए यू पंजाब एग्रीकल्चर जो यूनिवर्सिटी है ना, उसके द्वारा बहुत सारे हज़ारों ही किसानों के साथ मिलकर यहाँ पर ये चेक किया गया दो सालों के लिए कि जो नैनो यूरिया है वो कितना एफिशिएंट है, कितना काम का एक्चुअल में करता है। तो दरअसल में जो रिजल्ट आए हैं ना, अपने आप में बहुत ही ज़्यादा ख़राब आए हैं। देखो यहाँ पर हमारे जो किसानों ने इसको राइस के ऊपर, इसको वीट के ऊपर यहाँ पर टेस्ट किया और ऐसा देखा गया कि पहले जितनी प्रोडक्टिविटी आती थी वीट की, उसकी मात्रा में लगभग 22% की कमी देखने को मिली है। तो बेसिकली ना, अगर पहले किसान का आउटपुट आता था 100 किलो वीट, अब नैनो यूरिया यूज़ करने के बाद उसका आउटपुट आया है 78 केजीज। तो अपने आप में देखो किसान क्यों ही यूज़ करेंगे जब उसका आउटपुट इतना ज़्यादा कम हो गया है। उसी तरह से राइस की बात करें तो लगभग यहाँ पे तेरह परसेंट का डिक्रीज देखने को मिला है। तो कल को आपको ना एग्जाम में आ जाए कि कुछ स्टडीज़ हुई थी उसके हिसाब से नैनो यूरिया की वजह से आउटपुट या यील्ड इंक्रीज हुआ है, वो स्टेटमेंट अपने आप बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि आउटपुट इंक्रीज नहीं हुआ, आउटपुट बल्कि डिक्रीज हो गया है। ऊपर से अगर हम बात करें कि जो भी हमारे राइस और वीट है उसका जो ग्रेन कंटेंट होता है उसके अंदर भी एक कमी देखने को मिली है। उसके अंदर जो प्रोटीन वगैरह होते हैं ना राइस और वीट के अंदर, या जो भी और न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो भी बहुत ही कम मात्रा में आए हैं as compare to the original one. तो अपने आप में इसने ये चीज़ बताई है कि पहली बात तो नैनो यूरिया की कॉस्ट भी ज़्यादा थी थोड़ी, ठीक है, कॉस्ट ज़्यादा होने की वजह से हमारे किसानों तक भी इम्पैक्ट आ रहा था। पहली बात तो किसान को महंगा मिल रहा था फर्टिलाइज़र, ऊपर से कहीं ना कहीं उनका आउटपुट भी नहीं आ रहा, तो किसानों के लिए दुगनी मार यहाँ पे नैनो यूरिया की देखने को मिल रही है आज के समय के ऊपर, जहाँ पर इनपुट भी बढ़ गया है उनके लिए, इनपुट कॉस्ट बढ़ गई है और आउटपुट बिल्कुल आ नहीं रहा। तो अपने आप में ये नैनो यूरिया का ना, स्पेशली मैं मेंस के लिए बात कर रहा हूँ, <clears throat> मुझे पता है बहुत सारे बच्चे मेंस के अपने आंसर्स के अंदर लिखते थे कि नैनो यूरिया हम यूज़ कर लेंगे तो उससे सब बढ़िया हो जाएगा, पर एक्चुअल में स्टडी ने बहुत ही उल्टी चीज़ बात करी है, इसका बिल्कुल अगेंस्ट बात करी है, जहाँ पर देखा गया कि इनपुट कॉस्ट बढ़ गई है किसानों की, पर output on the other hand कम हो गया है। तो इसके अंदर डेफिनेटली कुछ चेंजेस लाने होंगे, अदरवाइज हमारे किसानों के लिए ये सही अभी के लिए नहीं दिख रहा, राइट। एक यूपीएससी ने 2016 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा था नीम कोटेड यूरिया के बारे में। कोशिश कीजिएगा इसका आंसर करने की, बहुत ही ईजी आंसर है, ठीक है ना। तो कमेंट्स में इसका आंसर भी आप मुझे बताइएगा कि क्या आंसर आपके हिसाब से इसका होना चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is Buxa tiger reserve.
देखो पहली बात तो इसकी लोकेशन समझो बक्सा टाइगर रिजर्व की, ये कहाँ पर है? आपके वेस्ट बंगाल के अंदर। मैं आपको थोड़ी सी लोकेशन समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो ये वाला जो एरिया, अगर आप थोड़ा इसको आप जूम करोगे तो आप नोटिस करोगे ना, जहाँ पे हमारा भूटान के पास बिल्कुल बॉर्डर ही है, ये आपका इस वाले एरिया की मैं बात कर रहा हूँ। तो वेस्ट बंगाल के अंदर ये जो एरिया है ना, यहाँ पर अभी रिसेंटली एक टाइगर ऑब्जर्व हुआ है in West Bengal Buxa national park. अब आप लोग सोचोगे सर इतना क्या खास है? देखो एक्चुअल में ना जो वेस्ट बंगाल का बक्सा नेशनल पार्क है वहाँ पर हार्डली हमें टाइगर्स देखने को मिलते हैं। एक्चुअल में ना पिछली बार भी हमने 2021 में टाइगर देखा था यहाँ पर बक्सा नेशनल पार्क के अंदर, और वो 23 साल के बाद यहाँ पे देखा गया था। तो अपने आप में ना बहुत ही रेयर साइटिंग है बक्सा नेशनल पार्क के अंदर टाइगर की। अब ऐसा क्या हो गया सर, यहाँ पे टाइगर कैसे दिखने लग गया? देखो दरअसल में ना ऐसे किसके पीछे कारण बताए जा रहे हैं कि एक्चुअल में यहाँ पर ना प्रे बेस जिनके ऊपर टाइगर डिपेंडेंट है, जिनको खाता है, उनका इंक्रीज देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ बक्सा नेशनल पार्क के अंदर जो ग्रासलैंड्स है ना, उन ग्रासलैंड का धीरे धीरे एक्सपेंशन हो रहा है, जो कि एक अच्छी बात है, ठीक है। Plus at the same time Buxa national park के जो लोग हैं, वहाँ पे जो लोग काम करते हैं, जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने कोशिश काफ़ी हद तक करी है कि ह्यूमंस के साथ जो इंटरेक्शन है टाइगर्स का वो या बाकी एनिमल्स का, वो कहीं ना कहीं कम हो। तो इस तरह से इन्फिल्ट्रेशन हो गया, ट्रेसपासिंग हो गया, इसको कंट्रोल किया गया है, जिस वजह से ये चीज़ देखने को मिल रही है। तो लोकेशन की अगर हम बात करें, जैसे मैं आपको बात कर रहा था, अलीपुरद्वार जो डिस्ट्रिक्ट है आपको वेस्ट बंगाल के अंदर, वहाँ पर ये लोकेटेड आपको देखने को मिल जाएगा। भूटान के साथ बिल्कुल यहाँ पे बॉर्डर के ऊपर आपको देखने को मिलता है। 1983 के अंदर इसको भारत का 15वां टाइगर रिजर्व यहाँ पे क्रिएट किया गया था और इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया इन 1992। बाकी देखो बहुत सारी नदियाँ हैं, इन नदियों के आप नाम देख सकते हो यहाँ पे कि कौन कौन सी नदियाँ यहाँ से पास करती हैं, ठीक है। काफ़ी संकोश, रायडेक, जयंती, चूर्निया, तुरतुरी, ठीक है ना, फशकवाहा, दीमा, नुनानी, ये कुछ नदियाँ यहाँ से हमें दिखती हुई मिल जाएंगी। वेजिटेशन की बात करें तो मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, और इंडियन टाइगर के अलावा लेपर्ड आपका, जंगल कैट आपका, क्लाउड लेपर्ड, ये कुछ स्पीशीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। बात करें टाइगर की तो आप जानते होंगे, देखो टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है। बाकी definitely wild life protection act के अंदर तो शेड्यूल 1 में ही है, और साइट्स के अंदर भी आपको अपेंडिक्स 1 में ही देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसकी लोकेशन भी हम समझ चुके हैं। आगे चलते हैं, polar bear dies of avian flu in the Arctic. देखो ये रहा आपका पोलर बियर। अब आर्कटिक के अंदर ना इनके पहला केस हमें डेथ का देखने को मिला है due to highly pathogenic avian influenza. पहले पोलर बियर के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर आएंगे इस एवियन इन्फ्लुएंजा ये क्या होता है। देखो इनका आप साइंटिफिक नाम आप देख, यहाँ पे देख सकते हो। जब हम बात करते हैं पोलर बियर की तो इनका आईयूसीएन स्टेटस हमें वल्नरेबल देखने को मिलता है, और ये मेजरली हमें आर्कटिक ओशियन, सी आइस, उन एडजेसेंट के एरियाज के अंदर देखने को मिल जाएगा। देखो ये ना पोलर बियर जो है आपके सील्स को खाते हैं, ठीक है ना।
तो उनके ऊपर डिपेंडेंट है काफ़ी हद तक। तो अगर देखो आप समझो इस बात को, आप लोग ना एनवायरनमेंट के अंदर फूड वेब वगैरह पढ़ते हो, बिल्कुल पढ़ते हैं सर ये सब चीज़ें तो। तो देखो जो पोलर बियर है वो डिपेंडेंट है सील के ऊपर। ये क्या करेगा, पोलर बियर सील को खाएगा, सील आगे कुछ औरों को खाएगी, ये कोई औरों को और किसी को खाएगा। अगर कहीं ना कहीं पोलर बियर की पॉपुलेशन ऊपर नीचे हो जाती है तो कहीं ना कहीं आप ऐसा देख पा रहे हो कि सील्स को कोई खाने वाला नहीं बचेगा, तो इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो पूरा हमारा फूड वेब ना एक तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है, क्योंकि मतलब, अ, ये टॉप ऑफ द उस फूड चेन के ऊपर है एक तरह से जो पोलर बियर होते हैं। तो इस वजह से इनका कहीं ना कहीं खतरे में आना वहाँ के पूरे इकोसिस्टम को कहीं ना कहीं खतरे में डाल सकता है, ठीक है। तो इस वजह से आर्कटिक सी आइस इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है पोलर बियर के लिए, क्योंकि इसको वो यूज़ करते हैं, ठीक है। टॉप प्रेडेटर है, जैसे मैंने आपको समझा ही दिया, इनकी बॉडी के ऊपर बहुत ही बॉडी फैट होता है, उसकी बहुत थिक लेयर होती है जो कि उनको बचाती है बहुत ही ठंड से, इस सभी चीज़ों से इसको बचाया जाता है। बाकी मैंने आपको बता दिया टॉप प्रेडेटर होते हैं, ओवर पॉपुलेशन ऑफ सील्स हो सकती है, क्योंकि अगर ये नहीं होंगे, अगर पोलर बियर नहीं होंगे तो सील्स की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती रहेगी, सील्स को खाने वाला कोई बचेगा नहीं। अब आते हैं कि ये आखिर ये एच पी ए आई यानी कि एच पी आई के मतलब हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा, ये क्या बात होती है? देखो आप लोग बर्ड फ्लू के बारे में सुनते हो ना, उसी को एवियन इन्फ्लुएंजा के नाम से जाना जाता है। एवियन का मतलब ही बर्ड होता है, ठीक है ना। तो ये बेसिकली ऐसी डिजीज है जो मेजरली आपकी बर्ड्स को इफेक्ट करती है। अब मैंने क्या वर्ड यूज किया, मेजरली, प्राइमरीली आपकी बर्ड्स को इफेक्ट करती है। क्या इसका मतलब ये है कि इंसानों को नहीं कर सकती? अरे प्राइमरीली तभी तो बोला है, मेजरली बर्ड्स को इफेक्ट करती है पर इंसानों को भी करती है। इसी वजह से ये क्या है, जूनोटिक डिजीज है। इसके अलग अलग आप वेरिएंट्स देख सकते हो, मतलब H five, H six, H seven, H nine, H ten, ये, और इस वजह से ह्यूमन इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो माइग्रेटरी वर्ल्ड वाइल्ड बर्ड्स की वजह से या फिर कहीं ना कहीं फीकल कंटामिनेशन की वजह से ये चीज़ ह्यूमंस तक भी फैल सकती है थ्रू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो पहला रिपोर्टेड कोई एच फाइव एन वन का 2021 में देखा गया था, तब बर्ड पॉपुलेशन के अंदर बहुत ही तेज़ी से ये सर्कुलेट हुआ था। बाकी humans, wild water birds, domestic poultry, swine, मतलब जो आपके पिग्स वगैरह होते हैं, हॉर्सेस, डॉग्स, बैट्स, इन सभी के अंदर भी ये देखने को मिल सकती है। तो ये था polar bear dies of avian flu in the Arctic. Next चलते हैं न्यू रूलिंग ऑन बेनामी लॉ में अनअर्थ ओल्ड डीड्स। क्या मतलब है इस चीज़ का? देखो पहले तो आप ना बेनामी का मतलब समझो, नाम का मतलब जानते हो ना, जैसे मेरा नाम ऋषभ है, आपका भी कुछ नाम होगा, ठीक है। तो जब मैंने बोल दिया बेनामी, इसका अर्थ क्या हो गया? इसका अर्थ हो गया एक ऐसी प्रॉपर्टी जो बिना नाम के है। क्या मतलब सर? अरे इसका मतलब बहुत सिंपल है। जैसे मान लो मैं हूं, ठीक है ना, और मैंने पता क्या किया, मैंने कोई प्रॉपर्टी खरीदी अपने ड्राइवर के नाम के ऊपर, ठीक है, तो ये क्या बेनामी होगी? नहीं, अभी बेनामी नहीं हुई, पर कहीं ना कहीं किस इनकम के सोर्स से मैं यहाँ पे इस प्रॉपर्टी को खरीद रहा हूँ, तब ये बेनामी हो जाती है। बेसिकली एक ऐसी ट्रांजैक्शन जहाँ पर जो पैसा दे रहा है वो कोई दूसरा है और वो अपने नाम के ऊपर उसको नहीं खरीद रहा, किसी और के अंडर खरीद रहा है, समझ गए। और ऊपर से सोर्स ऑफ इनकम भी हमें यहाँ पे नहीं पता होता, तो इस चीज को बोलते हैं बेनामी। तो जो बेनामी का असली फायदा होता है, क्या वो ड्राइवर को हो रहा है? नहीं, वो दूसरे पर्सन को नहीं हो रहा, वो उस पर्सन को हो रहा है जो कहीं ना कहीं इस पूरी डील को फाइनेंस कर रहा है। This is known as a benami property. तो जो पर्सन, जो ड्राइवर या जो जिस भी बंदे के नाम के ऊपर मैं जमीन खरीद रहा हूँ, the person on whose name the property is purchased, इसको बोलते हैं बेनामदार। और ये जो पूरी ट्रांजैक्शन है, जो पूरी प्रॉपर्टी है, इसको बोलते हैं बेनामी प्रॉपर्टी। समझ गए इस बात को? तो बेसिकली एक ऐसी ट्रांजैक्शन जहां पर एक बेसिकली एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसमें कोई नाम नहीं है, एक ऐसी ट्रांजैक्शन जहां पर पर्सन दूसरा कोई पे करता है पर अपने नाम के ऊपर परचेज नहीं करता, किसी और के नाम के ऊपर परचेज करता है और सोर्स ऑफ इनकम वहां पे डिस्क्लोज नहीं किया जाता, इसी चीज को बोलते हैं बेनामी प्रॉपर्टी। ठीक है, अब सरकार ने ना देखो समय समय के ऊपर इसमें अमेंडमेंट्स की हैं ताकि हम इसको बेहतर कर पाएं, ताकि ये ना जो ब्लैक मनी वगैरह होती है, ठीक है ना, उसको कहीं ना कहीं हम यहाँ पे टैकल कर पाएं, क्योंकि ब्लैक मनी के लिए ही ये बेनामी वगैरह करी जाती है। जिनकी जहाँ जिनके पास बहुत करोड़ों रुपया होता है और अनअकाउंटेड मनी होती है, वो क्या करते हैं, वो इसको इनडायरेक्टली इसके थ्रू यूज करते हैं बेनामी प्रॉपर्टी को, ताकि अपने पैसे को कहीं ना कहीं मैनेज कर पाएं। तो 2016 में एक अमेंडमेंट हुआ था, ठीक है ना, इस चीज़ के अंदर, बेनामी लॉ के अंदर। उस टाइम के ऊपर अपीलेट ट्रिब्यूनल और ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली थी। पर 2021 या 22 में, आई थिंक 2022 की बात है, हाँ 2022 में ना सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था। जजमेंट उन्होंने ये बोला था कि भैया ये जो अपने लॉ है ना, इसका रेट्रोस्पेक्टिव यूजेज नहीं हो सकता। रेट्रोस्पेक्टिव मतलब समय से पहले, कहने का मतलब क्या कि आज से मैं इस लॉ को इंप्लीमेंट कर रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि इसका बैक डेट के ऊपर जाके इसका इंप्लीमेंटेशन हो जाएगा। ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना था 2022 के अंदर कि रेट्रोस्पेक्टिव अगर आप यूज करते हो ना तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। पर अभी क्या हुआ है, जो ट्रिब्यूनल है इसने यहाँ पे रूल ये क्या किया है, इन्होंने बोला है कि अगर मान लो अगर कोई ट्रांजैक्शन ऐसी हुई है जो 2016 से पहले हुई है, पर वो जो प्रॉपर्टी है, जो एसेट वगैरह है, जो भी एसेट है, वो अभी भी होल्ड किया जा रहा है। कहने का मतलब क्या, मेरे ड्राइवर के पास मैंने एक एसेट दे दिया था उसको, मतलब खरीद के दे दिया था, पर ये खरीदा था 2016 के पहले, पर अभी भी अगर मेरे ड्राइवर के पास है तो वो भी यहाँ पर एज एन ऑफेंस माना जाएगा, ऐसा यहाँ पे ट्रिब्यूनल की रूलिंग है। अब ये कितनी हद तक सही रूलिंग है, कितनी हद तक खराब है, ये आगे मुझे पता है कि आगे हाई कोर्ट वगैरह में इसको चैलेंज किया जाएगा, पर अभी के लिए इन्होंने यही बात बोली है कि अपीलेट ट्रिब्यूनल ऑन डिस्प्यूट्स ने क्या बोला है कि जब हम बात करते हैं ना इस लॉ के अंदर, जब वर्ल्ड का हेल्ड तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें भी कवर हो जाती हैं जो कि 2016 से पहले मान लो क्राइम कमिट किया गया था, पर अभी भी वो पर्सन जो बेनिफिशियरी अभी भी उसको होल्ड करके बैठा हुआ है। बेनामी की क्या मतलब होता है मैंने आपको समझा दिया। तो यहाँ पर क्या होता है, जो एसेट का होल्डर होता है ना वो उसका ट्रू बेनिफिशियरी नहीं होता। अगर ड्राइवर एसेट को होल्ड कर रहा है ना, he is not the true beneficiary. True beneficiary मैं हूँ यहाँ पे, जिसने वहाँ पे ये चीज़ करके दी है। तो इसी चीज़ को बोलते हैं बेनामी डील। 2016 के अंदर जो अमेंडमेंट हुआ था वहाँ पर हेल्ड का भी कॉन्सेप्ट आया था अलॉन्ग विद ट्रांसफर। यहाँ पर पेनल्टीज को इंक्रीज कर दिया गया था, तीन साल से सात साल कर दिया गया था और 25% तक का फाइन भी ऑफ द बेनामी प्रॉपर्टी वैल्यू यहाँ पे लगाया गया था, ठीक है ना। यहाँ पर आपकी जो प्रॉपर्टी है उसको सरकार कॉन्फिस्केट कर सकती है और आपको बदले में कुछ भी पैसा वगैरह यहाँ पे नहीं मिलेगा। बाकी अगर आप नोटिस करोगे बहुत सारे यहाँ पे एजुकेशन हो गया, अप्रूविंग अथॉरिटी हो गया, ठीक है, इनिशिएटिंग ऑफिसर, ये सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे जो भी ऑफिसर्स इन्वेस्टिगेशन के साथ यहाँ पे लिंक्ड होते हैं। बाकी एडमिनिस्ट्रेटर हो गया, एजुकेटिंग अथॉरिटी, ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। अपीलेट ट्रिब्यूनल भी यहाँ पे बनाया गया था अपील्स के लिए, ठीक है। तो जो मैंने कल आपको होमवर्क पूछा था ना कि the holder of the asset is not the true beneficiary owner, अब आप समझ गए होंगे कि हाँ सर, जिस पर्सन के पास वो होल्ड कर रहा है एसेट वो उसका ट्रू बेनिफिशियरी नहीं होता, जो कहीं ना कहीं उस ट्रांजेक्शन को फाइनेंस करता है वो उसका ट्रू बेनिफिशियरी होता है। तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। दूसरा कहता है जो properties held benami are liable for confiscation for the by the government without payment of compensation. ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि सरकार इन इस तरह की चीज़ों को एक तरह से कॉन्फिस्केट, एक जब्त कर सकती है बिना बदले में कुछ पैसा कॉम्पनसेशन दिए हुए। तो यहाँ जो पूछ रहा था ना कौन सा इनकरेक्ट है, अरे कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, तो option D neither one not two. Even ये तो चलो मैंने एक्सप्रेशन यहाँ पे दे ही दी, पर इसके अलावा ना यूपीएससी ने भी 2017 के अंदर क्वेश्चन पूछा था इसी के रिगार्डिंग, क्योंकि न्यूज़ में था। अब इसको देखो एक बार, जैसे पहला स्टेटमेंट कह रहा है एक property transaction is not considered as benami अगर ओनर उसका अवेयर नहीं है ट्रांजैक्शन के रिगार्डिंग। देखो बहुत ही अपने आप में अब्सर्ड स्टेटमेंट है। अगर मैं बोल दूं हर जगह पे जाके कि यार मुझे तो पता ही नहीं कि मेरे नाम के ऊपर कोई ज़मीन है, तो मुझे क्यों पकड़ रहे हो, ऐसा तो हर बंदा बोल देगा ना, फिर फिर लॉ का बात ही क्या हुई। ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत ही गलत है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाएगी। दूसरा कह रहा है कि जो प्रॉपर्टीज बेनामी है वो कॉन्फिस्केट करी जाती है सरकार के द्वारा, ये बात बिल्कुल ठीक है। तीसरा कह रहा है कि यहाँ पर कोई भी अपीलेट मैकेनिज्म है ही नहीं, अरे कैसी बात कर दी। तीसरी बात बिल्कुल गलत है। तो एक्चुअल में जो स्टेटमेंट करेक्ट है ना वो ऑप्शन नंबर बी टू ओनली ही है। तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था यूपीएससी के द्वारा 2017 के अंदर। तो अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है ना तो आप बड़े आराम से ऐसे क्वेश्चंस को टैकल कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। आज की डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ जिनका आंसर मुझे आप बताओगे। एक क्वेश्चन एडिशनल है टबाको के रिगार्डिंग, कुछ टाइम पहले डिस्कस किया था, कोशिश कीजिएगा मुझे बताने की क्या ये सही है। फिर कल थोड़ा टबैको को थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेंगे एक बार। कल जो होमवर्क दिया था उसका आंसर देख लेते हैं सावित्री बाई फूले जी के बारे में। यहाँ पे पहला कह रहा है कि सत्यशोधक समाज को इन्होंने और इनके हस्बैंड जो थे ज्योतिबा फूले जी, उन्होंने फाउंड किया था। ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। स्नो लेपर्ड की जब हम बात करते हैं तो आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड बिल्कुल भी नहीं है, वो है क्या आपका वल्नरेबल आपका स्टेटस देखने को मिलता है, तो सेकंड आपका फॉल्स हो जाएगा। किर्गिस्तान की बात करें तो कह रहा है कि भैया ये कैस्पियन सी के अराउंड कोस्ट लाइन है। अरे अरे ये लैंड लॉक्ड कंट्री है, कहाँ से कैस्पियन सी या कोई और सी आ जाएगा, ठीक है, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाएगी। लक्षद्वीप की बात करें तो ये तो हमने पढ़ा ही है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। इसके अलावा क्या था होमवर्क? हाँ जी <clears throat> इसके अलावा होमवर्क था आपका सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन के रिगार्डिंग कोची लक्षद्वीप जो हमें देखने को मिलती है। तो पहला कह रहा है कि यहाँ पर एक डायरेक्ट कम्युनिकेशन बनेगा बिटवीन कोची एंड लक्षद्वीप, बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा कह रहा है इस प्रोजेक्ट को फंड किया जाएगा बाय आईटीयू, नहीं, कल हमने यूएसओएफ यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड के बारे में जाना था, तो इस वजह से सेकंड गलत हो जाएगा। जिसको नहीं समझ आया कल का लेक्चर देख लो, कल के लेक्चर में बहुत डिटेल में पढ़ा था, पूछा था इसने कौन से इनकरेक्ट है, तो भैया सेकंड इनकरेक्ट है। तो आई होप ये चीज़ भी आप यहाँ पे समझ गए होंगे। आज के सर क्वेश्चंस का होमवर्क नहीं दिया, अरे दो क्वेश्चन दिए ना पीवाईक्यू, वो नैनो वाला और दूसरा जो टर्की वाला, ठीक है, तो उनका आपको आंसर बताना है कि उन दोनों में से, मतलब वो दोनों में से क्या क्या आंसर है, वो आप मुझे कमेंट्स में आंसर बताओगे, वही आपका आज का होमवर्क रहेगा। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel PW OnlyIAS Official पे जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रेपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो दोस्तों keep working hard, good bye and good luck.